Hey guys, welcome back to my channel. So आज मैं आप लोगों के साथ करवाचौथ मेकअप लुक शेयर कर रही हूँ और क्या लुक मैंने क्रिएट किया है ये तो आपको वीडियो के लास्ट में ही पता चलेगा। वैसे आप लोग थंबनेल में देख ही चुके हो कि लुक क्या है, बट फिर भी अगर आप लोग जानना चाहते हैं कि किस तरह का लुक है और कैसे क्रिएट किया है तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो सबसे पहले मैंने प्लम का ग्रीन टी मॉइस्चराइज़र अप्लाई किया है, टोनर मैं ऑलरेडी अप्लाई कर चुकी थी। उसके बाद मैंने लिप बाम भी अप्लाई कर लिया है, लिप को भी मॉइस्चराइज़ करना ज़रूरी है। देन यहाँ पर मैं LA Girl का कलर करेक्टर यूज़ कर रही हूँ, जो भी डार्क सर्कल्स हैं या फिर डार्क स्पॉट्स हैं उन्हें हाइड करने के लिए। और यहाँ पर मैं LA Girl का कंसीलर यूज़ कर रही हूँ और फेस के हाईएस्ट हाई पॉइंट्स पर मैं इसे अप्लाई करूँगी। मेरा आवाज़ जो है थोड़ा गड़बड़ है क्योंकि मेरा तबीयत भी ख़राब हो गया था, इस वजह से ये लुक मैं बहुत ज़्यादा लेट पोस्ट कर रही हूँ, तो उसके लिए सॉरी। बट फिर भी करवाचौथ है और ये लुक मैं ज़रूर शेयर करना चाहती थी आप लोगों के साथ, इसलिए मैंने इसे पोस्ट किया है। सो, कंसीलर अच्छी तरह से ब्लेंड करने के बाद फाउंडेशन मैंने अप्लाई किया है पैक का, और जो भी प्रोडक्ट है उनकी डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। मैंने कौन से प्रोडक्ट यूज़ किए हैं, शेड क्या है, सब आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहाँ ज़रूर चेक कर लीजिएगा। जो फाउंडेशन है उसे भी मैंने लगाकर अच्छी तरह से ब्लेंड कर लिया है, नेक पर भी ब्लेंड किया है फाउंडेशन, नेक पर भी लगाना बहुत ज़रूरी है। देन यहाँ पर मिस क्लेयर का मैं कॉम्पैक्ट पाउडर, कॉम्पैक्ट पाउडर नहीं लूज़ पाउडर यूज़ कर रही हूँ, या बनाना पाउडर भी बोल सकते हो आप इसे। तो इसको मैं लगा लूँगी अपने पूरे फेस पर, इसके थ्रू हम फाउंडेशन को सेट कर लेंगे। देन करेंगे कॉन्टोरिंग, और कॉन्टोर मुझे बहुत पसंद है क्योंकि इससे फेस बहुत स्कल्प्टेड लगता है, आप खुद डिफरेंस देख सकते हो। तो यहाँ पर मेकअप रेवोल्यूशन का कॉन्टोर पैलेट मैं यूज़ कर रही हूँ, और कॉन्टोर आप कोई सा भी कर सकते हो, क्रीम कॉन्टोर भी कर सकते हो, बट क्रीम कॉन्टोर अगर ना करना चाहो वो थोड़ा हैवी होता है, तो इसलिए आप पाउडर कॉन्टोर भी कर सकते हो, इजी भी होता है, जल्दी हो जाता है, तो इस तरह से भी कर सकते हो आप। देन यहाँ पर मैं करूँगी ब्लश अप्लाई। ब्लश भी मैं मेकअप रेवोल्यूशन का यूज़ कर रही हूँ, इसमें से पिंक और पीच शेड को मिक्स करके मैं अप्लाई कर रही हूँ। तो यहाँ पर आ, मैं थोड़ा जो पहाड़ी लुक होता है ना उस तरह का ब्रश ब्लश अप्लाई कर रही हूँ, जो कि नोज़ पर भी लगता है और चीक्स पर, जो कि बहुत अच्छा लगता है और मेरा करंटली मतलब करंट फेवरेट है। तो ब्लश भी मैंने अप्लाई कर लिया है। देन मेकअप रेवोल्यूशन के ही पैलेट से मैं अप्लाई कर रही हूँ हाईलाइटर, फेस के हाई पॉइंट्स पर इसे अप्लाई करूँगी। देन मेकअप को मैं सेट कर लूँगी। उसके बाद हम लोग ब्यूटी ब्लेंडर से इसे डैप कर लेंगे, जिससे जो भी एक्स्ट्रा प्रोडक्ट है वो निकल जाएगा और मेकअप बहुत अच्छी तरह से सेट हो जाएगा। तो इस तरह से डैप डैप कर लेंगे फेस पर। उसके बाद मैं स्टार्ट कर रही हूँ आई मेकअप। आई मेकअप के लिए मैंने यहाँ पर मॉर्फी का जैकलीन हिल पैलेट लिया है, इसमें से ब्राउन शेड को डार्कर ब्राउन शेड के थ्रू मैं क्रीज बना रही हूँ। तो कलर बिल्डअप करते हुए इस तरह से क्रीज जो है वो मैं बना लूँगी। सेम कलर को लोअर लैश लाइन के पास भी स्मच कर लेंगे, इससे I look बहुत अच्छा लगता है। Then यहाँ पर गोल्डन शेड मैं यूज़ करी हूँ, इसको अपनी पूरी आईलिड्स पर मैं अप्लाई करूँगी। तो फिंगर्स की हेल्प से अप्लाई करूँगी, इससे कलर जो है वो बहुत अच्छा आता है। उसके बाद यहाँ पर ब्रश मैं यूज़ कर रही हूँ, इस पर थोड़ा सा मैंने फिक्सिंग स्प्रे लगाया है और कलर लिया है मैंने गोल्डन और उसी को मैंने अपने आईलिड पर लगा लिया है। सेम ब्राउन शेड को मैं अगेन क्रीज के वहाँ पर ब्लेंड कर रही हूँ जिससे हार्श लाइन ना रहे। Then यहाँ पर मैं काजल अप्लाई कर रही हूँ। लोअर लैश लाइन के पास स्मच करूँगी मैं ब्राउन शेड को ही, तो ब्राउन शेड स्मच कर लेंगे और काजल जो है थोड़ा डार्क लगाया है जो कि बहुत अच्छा लग रहा है पूरे लुक के साथ। उसके बाद मैं यहाँ पर फॉल्सीज जो है वो भी अप्लाई कर लूँगी। फॉल्सीज बहुत अच्छी लगती है मेकअप के साथ, मेकअप को कंप्लीट करती है और बहुत अच्छा सा लुक आता है। Then apply करेंगे मस्करा, तो ये है मैबलिन का मस्करा और काफ़ी अच्छा मस्करा है, ये भी बहुत अच्छा सा लुक देता है। आई आई लैशेस को फुलर दिखाता है, बहुत अच्छा मस्करा है। तो मैबलिन का मस्करा जो है वो भी मैंने अप्लाई कर लिया है। यहाँ पर एन वाई बी का आईलाइनर मैं यूज़ कर रही हूँ, ये आईलाइनर भी काफ़ी अच्छा है, मेरा फेवरेट भी है, तो इसी के थ्रू मैं लाइनर अप्लाई कर लूँगी। उसके बाद यहाँ पर आईब्रोज़ फिल करने के लिए मिस रोज़ का आईब्रो फिलर मैंने लिया है, इसके थ्रू आईब्रोज़ फिल कर लूँगी। और मैंने यहाँ पर सेकंड आईब्रो को फिल करते हुए नहीं शो किया है, मैं कैमरा ऑन करना भूल गई शायद, तो वो शो नहीं हुआ है, तो उसके लिए सॉरी। तो यहाँ पर आईब्रोज़ भी मैंने फिल कर लिए हैं। जो ब्लश है अब मैं अगेन अप्लाई कर रही हूँ एंड थोड़ा सा हाइलाइटर जो है वो ब्राउ बोन पर अप्लाई करेंगे। तो फैन ब्रश की हेल्प से मैं अप्लाई कर रही हूँ, इससे अप्लाई करना बहुत ईजी होता है ब्राउन ब्राउ बोन पर। Then last में अप्लाई करेंगे लिपस्टिक। ये है स्विस ब्यूटी का लिपस्टिक, शेड जो है वो इतना प्रिटी है, मेरा फेवरेट शेड है ये। सो, इस तरह से मैंने लुक को कंप्लीट किया है। बिंदी लगा लेंगे, एसेसरीज़ जो है वो भी मैंने पहन ली है। मंगलसूत्र पहनना तो बहुत ज़रूरी है क्योंकि करवा चौथ लुक है, और मंगलसूत्र के बाद अगर सिंदूर अप्लाई नहीं किया तो करवाचौथ लुक कंप्लीट कैसे होगा। तो सिंदूर में मैं लगा लूँगी और भर भर कर <laughs> सिंदूर लगाऊँगी क्योंकि अभी जो है सिंदूर का बहुत ज़्यादा ट्रेंड है और करवा चौथ है तो सिंदूर तो बनता है। तो इस तरह से सिंदूर भी मैंने लगा लिया है और ओवरऑल लुक जो है वो कुछ इस तरह से लग रहा है। सो, आप लोगों को ये मेकअप लुक कैसा लग रहा है मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे तो लिटरली बहुत ज़्यादा अच्छा लगा और इवन इन रियल भी ये बहुत अच्छा लग रहा था। तो मुझे तो पर्सनली बहुत अच्छा लगा। आपको कैसा लग रहा है मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर मेकअप पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और आप अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इस लुक को शेयर भी कर सकते हो ताकि करवा चौथ पर आपके फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स भी इस लुक को क्रिएट कर सकें। अगर आप ये लुक क्रिएट करते हो तो मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर टैग करना मत भूलिएगा और मेरा इंस्टाग्राम पर आप मुझे फॉलो भी कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ पर मैं बहुत अच्छे अच्छे रील्स बनाकर भी पोस्ट करती हूँ। करवा चौथ की भी बहुत सारे रील्स मैंने बनाए हैं, तो आप मुझे इंस्टा पर भी फॉलो कर सकते हो। So guys, this is the final look. यहाँ पर लहंगा मैंने वियर किया हुआ था, येलो लहंगा है, रेड दुपट्टा है इसका और लुक के साथ ये बहुत ही प्यारा लग रहा था। So that's it for today's video. I hope you like it. If you did, then please like, share, subscribe and comment. See you in my next video. Till then, take care. Thanks for watching. Love you all and happy Karwa Chauth.